Students, welcome to my channel. आज हम फिर से class 10th का चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे, acids bases and salts. और इसमें हम ये पढ़ेंगे understanding the chemical properties of acids and bases, कि acids और bases की केमिकल प्रॉपर्टीज जो हैं उनके बारे में हम समझेंगे। और इसमें भी हम ये वाला टॉपिक पहले पढ़ेंगे, acids and bases in laboratory, lab में acids और bases उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो acids और bases क्या होते हैं ये तो हमने पहले ही पढ़ लिया है। अब हम इस एक्टिविटी में कुछ और नया पढ़ते हैं। तो हमें कुछ acids लेने हैं, जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले लिया, सल्फ्यूरिक एसिड ले लिया, नाइट्रिक एसिड और एसिटिक एसिड, और लेना है कुछ bases जैसे sodium hydroxide, calcium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide या फिर अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ये हमें bases लेने हैं। पहले वाले तो acids हैं और जो बाद में हाइड्रोक्साइड्स जो हैं ये हैं bases, मतलब कुछ हम acids ले लेते हैं, कुछ हम bases ले लेते हैं। अब क्या करेंगे, हम कुछ वॉच ग्लासेस लेंगे, वॉच ग्लास लेंगे, 1 2 3 4, कितने हैं ये, 1 2 3 4 5 6 और ये है 7 8, 8 हैं। तो हम 8 वॉच ग्लासेस ले लेते हैं। अब इनके अंदर क्या डालेंगे हम, इनके अंदर तो acids डाल लेंगे, इनके अंदर हम डाल लेते हैं bases। Put a drop of each of the above solution in watch glass one by one and test with drops of indicator shown in table 2.1। और जो ये टेबल दे रखी है इसमें ये Red Litmus Solution है और ये Blue Litmus Solution है और ये phenolphthalein है और ये है methyl orange. तो हम क्या करेंगे, Red Litmus Solution की पहले सभी में ड्रॉप डालेंगे, एक एक ड्रॉप Red Litmus Solution की इसमें सब में मिला लेंगे। उसके बाद फिर हम ब्लू लिटमस के साथ भी ऐसे ही करेंगे, मतलब ये, ये हम सॉल्यूशन गिरा देंगे, उसके बाद हम फिर दोबारा से इसमें यही सारे acids और bases डालेंगे और फिर Blue Litmus Solution की ड्रॉप डालेंगे, फिर हम उनको गिरा देंगे, फिर उसके बाद लेकिन ऑब्जर्वेशन हम नोट करते रहेंगे। फिर उसके बाद हम phenolphthalein solution जो है उसकी ड्रॉप इनमें डालेंगे, फिर हम जो ऑब्जर्वेशन है वो नोट कर लेंगे, फिर हम methyl orange की ड्रॉप्स डालेंगे। तो देखिए Red Litmus Solution के साथ अगर मान लीजिए ये एच सी एल मान लेते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हम ले लेते हैं दूसरा कौन सा था इसमें, दूसरा है H two S O four hydrochloric acid, तीसरा जो है वो है nitric acid H N O three, और चौथा है एसिटिक एसिड ये, और इसमें जो है, इसमें डाला है सोडियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, उसके बाद ये है पोटासियम हाइड्रोक्साइड और इसके बाद लिया है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। अब हम जैसे जो रेड लिटमस है, रेड लिटमस सॉल्यूशन अगर हम एसिड के साथ डालते हैं, रेड लिटमस सॉल्यूशन को अगर एसिड के साथ डालते हैं तो उस पर कोई भी इफ़ेक्ट नहीं होता है, नो इफ़ेक्ट। यहाँ पर एसिड्स ले लेते हैं, एसिड्स लिख लेते हैं, यहाँ पर लिख लेते हैं बेसिस। वैसे तो इसमें यहाँ पर ऐसे लिखना है, ये, ये जो टेबल है ये थोड़ी बड़ी सी बना लेनी है। जैसे यहाँ पर हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिख लिया, यहाँ पर H two S O four लिख लिया, यहाँ पर एच एन ओ थ्री लिख लिया। तो इस तरह से ये टेबल ये हमें इस तरह से बड़ी बना लेनी है। C H three C W H लिख दिया, यहाँ पर लिख लिया फिर एन ए ओ एच, यहाँ पर लिख लिया फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, यहाँ पर लिख लिया फिर के ओ एच और यहाँ पर लिख लिया फिर M G O H two. अब रेड लिटमस सॉल्यूशन की ड्रॉप अगर हम एच सी एल पर डालेंगे तो वो रेड ही रहता है, मतलब उसके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। और इसके साथ भी अगर डालेंगे H two S O four तो भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इस पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा और यहाँ पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन जब बेस के ऊपर, जब ये सोडियम हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन के ऊपर अगर रेड लिटमस की ड्रॉप डालेंगे तो उसका कलर जो है ब्लू हो जाएगा, और इसमें भी ब्लू हो जाएगा, और इसमें भी ब्लू हो जाएगा, और इसमें भी ब्लू हो जाएगा। और ब्लू लिटमस सॉल्यूशन, जो ब्लू लिटमस सॉल्यूशन है अगर उसकी ड्रॉप हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ डालेंगे तो वो रेड हो जाएगा, यहाँ पर भी रेड हो जाएगा, ये भी रेड हो जाएगा, ये भी रेड हो जाएगा। और देखिए जो ब्लू लिटमस, अ, सॉल्यूशन होता है, ब्लू लिटमस सॉल्यूशन का कलर पर्पल होता है, ब्लू नहीं होता, पर्पल होता है। तो जब उनको बेस के साथ मिलाते हैं, बेसिस के साथ मिलाते हैं तो उसका कलर ब्लू हो जाता है। ये मैंने एक्टिविटी अपने चैनल पर डाल रखी है, आप लिखेंगे ब्लू लिटमस सॉल्यूशन तो उसका कलर पर्पल होता है, जब उनको बेसिस के साथ मिलाते हैं तो उसका कलर ब्लू हो जाता है। तो ये ब्लू होगा, यहाँ पर भी ब्लू होगा, और जब हम इसके साथ डालेंगे तब भी ब्लू हो जाएगा। अब आती है बारी फिनोफ्थलीन की। फिनोफ्थलीन सॉल्यूशन जो होता है वो कलरलेस होता है, ये जो है फिनोफ्थलीन जो होता है वो कलरलेस होता है।
और phenolphthalein solution के ऊपर अगर एसिड डालते हैं तो उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं होता, जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इसका भी कोई इफेक्ट नहीं होगा, इसका भी कोई इफेक्ट नहीं होगा और इसका भी एसिड्स का कोई इफेक्ट नहीं होगा। और phenolphthalein solution को अगर बेसिस के साथ मिलाया जाता है तो उसका कलर मैजेंटा हो जाता है, मैजेंटा या फिर डार्क पिंक, डार्क पिंक हो जाता है। कुछ इसको मैजेंटा लिख देते हैं, कुछ पिंक भी लिख देते हैं। तो के ओ एच के साथ भी ये हो जाएगा और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड साइड के साथ भी ये हो जाएगा और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के, तो सभी बेसिस के साथ इनका, ये जो सभी बेसिस हैं इनके साथ अगर phenolphthalein को मिक्स किया जाता है तो phenolphthalein में जो कलर आता है वो मैजेंटा कलर या फिर डार्क pink कलर आता है। अब आई बारी methyl orange की। Methyl orange orange colour का होता है, ऑरेंज कलर का होता है। जब इनके साथ acids मिलाए जाते हैं तो ये Red हो जाता है और जब इनके साथ bases मिलाए जाते हैं तो ये yellow हो जाता है, yellow कलर हो जाता है। तो यहाँ से आपको समझ आ गया होगा कि जब इनके साथ acids मिलाए जाते हैं इनके कलर में क्या चेंज आता है और bases को मिलाया जाता है तो कलर में क्या चेंज आता है। तो यहाँ से ये मैंने लिख दिया है, यहाँ से आप लिख सकते हैं। और ये क्लियर साफ साफ नहीं लेकिन मैंने बोला है तो आप उससे लिख लेना, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है। लेकिन आप ये ध्यान रखेंगे कि जो Blue Litmus Solution है, Blue Litmus Solution, उसका कलर जो होता है blue नहीं होता है, उसका कलर Purple होता है। और इसकी एक्टिविटी जो है वो मैंने मेरे चैनल पर डाल रखी है, वहाँ से भी आप इसका कलर इजीली देख सकते हैं। जो ब्लू लिटमस होता है उसका कलर Purple होता है, इसका Blue Litmus Solution का Purple कलर होता है। और जब इसके अंदर एसिड मिलाया जाता है, एसिड मिलाया जाता है तो ये Red हो जाता है, और जब इसके साथ बेस मिलाया जाता है तो फिर ये blue हो जाता है। ये आप ध्यान रखना। अब आते हैं यहाँ पर, these indicators tell us whether substance is acidic और basic by change in colour. तो ये जो सब्सटेंसेज हैं, ये तीनों, ये चारों सब्सटेंसेज हैं, इनसे हमें क्या पता लगा इनका इन, कि कोई भी सब्सटेंस एसिड है या बेस है, जब उस सब्सटेंस को इनके अंदर डाला जाता है तो इनका कलर चेंज हो जाता है, उससे हमें पता लग जाता है कि वो सब्सटेंस एसिड है या बेस है। There are some substances whose odour change changes in acidic और बेसिक मीडिया। लेकिन कुछ ऐसे सब्सटेंसेज भी हैं जिनसे ये पता लगता है कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है, बेसिक है, लेकिन उनके कलर से नहीं पता लगता, उनकी जो स्मेल है वो चेंज हो जाती है, उनकी जो गंध होती है वो चेंज हो जाती है, ओडर चेंज हो जाती है। कुछ ऐसे सब्सटेंसेज भी हैं जिनको अगर acids या bases के साथ मिक्स किया जाता है तो उनकी ओडर चेंज हो जाती है, उनकी गंध चेंज हो जाती है या फिर उनकी स्मेल चेंज हो जाती है। इन इंडिकेटर्स को ओल्फैक्टरी इंडिकेटर्स बोला जाता है, ओल्फैक्टरी इंडिकेटर्स। तो ओल्फैक्टरी इंडिकेटर्स हम पढ़ लेते हैं कौन-कौन से होते हैं। एक तो देखिए ऑनियन होती है जो प्याज होती है, और एक वनीला होता है, और एक होता है क्लोव।
जो लौंग होती है, वनीला, ऑनियन और क्लो जो लौंग होती है, ये वनीला और ये ऑनियन, ये तीनों जो है ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर्स हैं। जब इनके साथ एसिड्स मिलाए जाते हैं तो इनकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता है, जब इनकी स्मेल ऐसी रहती है। लेकिन जब जब इनके साथ बेसिस मिलाए जाते हैं तो इनकी स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, यानी ये कम्प्लीटली ओडरलेस हो जाते हैं। बेसिस के साथ ये कम्प्लीटली ओडरलेस हो जाते हैं और एसिड्स के साथ इनकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता है। ये तीनों जो है ये ऑलफैक्ट्री इंडिकेटर्स होते हैं। अगर इनके साथ हम भी कोई भी सब्सटेंस डालते हैं या कोई भी हम सॉल्यूशन डालते हैं और इनकी स्मेल में अगर चेंज नहीं आया है तो फिर वो जो सब्सटेंस हमने यूज़ किया वो एसिड है। और अगर इनके साथ हम वो सब्सटेंस डालते हैं, कोई भी सॉल्यूशन वगैरह डालते हैं और इनकी स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, इसका मतलब वो बेसिज हैं। इस एक्टिविटी में क्या करना है, हमें चॉप्ड अनियंस लेनी है, मतलब प्याज होती है उनको चॉप कर लेंगे और उनको मतलब छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और फिर उनको एक प्लास्टिक बैग में डाल देंगे। प्लास्टिक बैग के साथ प्लास्टिक बैग में डाल देंगे, उनके साथ हम कुछ क्लोथ की स्ट्रिप्स डाल देंगे, कपड़ा है उसके छोटे-छोटे स्ट्रिप्स डाल देंगे, कुछ टुकड़े उसमें इनके साथ डाल देंगे और इस प्लास्टिक बैग को टाइट बंद कर देंगे और पूरी रात उसको फ्रिज में रख देंगे। फिर अगले दिन जो कपड़े की जो स्ट्रिप्स हैं वो एसिड्स और बेसिस की टेस्ट करने के लिए हम यूज कर सकते हैं। तो ये कैसे करेंगे, स्ट्रिप लेंगे कपड़े की और उसके ऊपर हम एक स्ट्रिप पर तो हम एसिड डाल कर देखेंगे और एक स्ट्रिप पर हम बेस डाल कर देखेंगे। जैसे एसिड हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले लेते हैं और जो बेस है वो हम ले लेते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो दो स्ट्रिप्स लेंगे हम कपड़े की, इनमें से निकाल लेंगे और एक पर हाइड्रोक्लोरिक एसिड डालकर देखेंगे और एक पर सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन के कुछ ड्रॉप्स डालकर देखेंगे और उनकी जो ऑर्डर है, उनकी जो स्मेल है उसको चेक करेंगे, उसको ऑब्जर्व करेंगे और लिख लेंगे। फिर उन, उन कपड़ों को धो देंगे और फिर ऑब्जर्वेशन लेंगे। तो हम ये देखेंगे कि जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमने डाला था, मतलब जो स्ट्रिप्स के साथ हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाला था, उसकी जो स्मेल है उसमें कोई भी चेंज नहीं आता है। और जिस स्ट्रिप के ऊपर हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला था उस वो बिल्कुल ओडरलेस हो जाता है।
उसकी स्मेल जो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। अब हम जो स्ट्रिप्स हैं इनको धो लेंगे। धोने के बाद फिर हम स्मेल चेक करेंगे तो देखिए उनमें दोनों में स्मेल पहले जैसी आने लग जाएगी। ऑनियन प्याज की स्मेल इन दोनों स्ट्रिप्स में पहले जैसी आने लग जाएगी क्योंकि इनमें से हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सोडियम हाइड्रोक्साइड धुल गया है। तो इसी तरह से वनीला के साथ अगर हम चेक करेंगे तो भी ऐसे यही रिजल्ट्स निकलेंगे। और अगर क्लो जो है, जो होती है लौंग होती है, उसके तेल के साथ अगर ऐसे ही हम टेस्ट करेंगे तो उसमें भी यही ऑब्जर्वेशंस आएंगी। Similarly test the change in odour of clove oil with dilute hydrochloric acid and sodium hydroxide solution and record your observation. उनके साथ भी यही रिजल्ट्स आएंगे। Which of these vanilla, onion and clove can be used as olfactory indicators on the basis of your observation. इनमें से तीनों कौन सी यूज की जा सकती? तीनों ही ये ओल्फैक्टरी इंडिकेटर्स की तरह यूज किए जा सकते हैं। तीनों के साथ अगर acids डाले जाते हैं तो ये अपनी ऑर्डर को रिटेन रखते हैं, इसकी इनकी ऑर्डर में कोई भी चेंज नहीं आता है। लेकिन bases के साथ इनकी ऑर्डर जो इनकी जो स्मेल है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, मतलब ये ऑर्डरलेस हो जाते हैं। Let us do some more activities to understand the chemical properties of acids and bases. तो यहाँ तक हमने पढ़ा है ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स क्या होते हैं और ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स पर acids और bases का क्या इफेक्ट होता है और ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स से हम acids और bases की पहचान कैसे कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट Video में पढ़ेंगे how do acids and bases react with metals की जो acids और bases होते हैं वो मेटल्स के साथ कैसे रिएक्शन करते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये भी। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट Video में नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। अगर आपको समझ आ गया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। Thanks for watching.